Hello guys, welcome to my YouTube channel study with Abhi. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम numerical एनालिसिस पे एक प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा numerical एनालिसिस से रिलेटेड है और इसके पहले जी ठीक है हमने वीडियो बनाई थी सारे ऑपरेटर्स के ऊपर, जितने भी हमारे numerical एनालिसिस में ऑपरेटर्स हैं उनकी प्रॉपर्टी को, उनके बीच का क्या रिलेशन होता है, सारी चीज़ें हमने पढ़ ली है, प्रूफ कर ली है, ठीक है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियोज़ को देख सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए आपको जो से रिलेटेड कॉन्सेप्ट होता है वो भी बता देते हैं, जिससे आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखो ये है हमारा Forward डिफरेंस और ये है एंथ ऑर्डर का, ठीक है। और यहाँ पे ये हमारा फंक्शन है ई की power a x plus b, ठीक है। हमें इसको निकालना है, तो चलिए देखते हैं। पहले यहाँ पे एंथ ऑर्डर का निकालना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहले हम फर्स्ट ऑर्डर का इसका डिफरेंस निकाल लेते हैं, क्योंकि इसी का इसमें यूज़ होगा, ए एक्स प्लस बी, ठीक है। आइए देखते हैं कि ये हमारा जो Forward डिफरेंस है किस तरीके से डिफाइन होता है। तो अगर किसी फंक्शन के ऊपर Forward डिफरेंस ऑपरेट होता है तो उसकी जो वैल्यू होती है वो इक्वल हो जाती है f of x plus h, ठीक है, और माइनस एफ ऑफ एक्स। यहाँ पे ध्यान रखें कि क्वेश्चन में हमें गिवन है कि taking h is equal to one, ठीक है। एच को हम बोलते हैं इंटरवल ऑफ डिफरेंसिंग। ये क्वेश्चन में गिवन भी रहता है, नहीं गिवन है तो वन हम ले लेते हैं जनरली, तो यहाँ पे वन गिवन है क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसकी वैल्यू इतना हो जाती है, यानी कि जो भी फंक्शन होता है उसमें x में h ऐड हो जाता है, बाकी ओरिजिनल फंक्शन यहाँ पे रहता है। जैसे इसकी वैल्यू हमें वैलिड करनी है तो ये हमारा फंक्शन हो गया, वैल्यू होगी क्या, देखो ई ए, ए में हम x प्लस एच, एच की वैल्यू क्या है वन, तो यहाँ पे प्लस वन, ठीक, और माइनस एफ ऑफ एक्स यानी कि ओरिजिनल फंक्शन, ओरिजिनल फंक्शन वहाँ कितना है ई, यहाँ पे बी भी रहेगा, ठीक है, सॉरी एक minute, E A x plus B है, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं प्लस बी माइनस हमारा ओरिजिनल फंक्शन कितना है e a x plus b, ठीक, ये हमारा इतना फंक्शन है। तो देखिए यहाँ से इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ई एक्स इंटू ई ए, ठीक, एक मिनट, इसको ऐसे लिखते हैं a x plus b into e power a, ठीक है। ये तो प्रॉपर्टी है हमारी, जैसे मान लेते हैं अगर दो पावर है, मान लो कोई भी बेस है और उस पर ए एम एन है, तो कैसे लिखते हैं हम इसको, ऐसे भी लिख सकते हैं A M into A N, ठीक है। बेस समान होते हैं तो पावर ऐड हो जाती है, तो इस यही प्रॉपर्टी हमने यूज किया है। और ई की पावर ए को बाहर कर लिया है, देखिए अभी ये वाला कॉमन हो जा रहा है इसलिए हमने इसको बाहर कर लिया था, ए एक्स प्लस बी। देखो यहाँ से कॉमन करते हैं, जब हम कितना कॉमन करेंगे, यहाँ से कॉमन हो जाएगा हमारा e a x plus b, ठीक है, इतना कॉमन हो रहा है, देखो दोनों में है, और बचेगा क्या, यहाँ से ई की पावर ए बचेगा, यहाँ से माइनस वन बचेगा, ठीक है, इतनी चीज़ बच गई है। यानी कि जो हमारा फर्स्ट डिफरेंस था ए एक्स प्लस बी का, वो हमें इतना मिल गया, ठीक है। तो जब इतना मिल गया है तो आइए देखते हैं क्या करेंगे। अब देखिए हमें एंथ ऑर्डर का डिफाइन करना है, ठीक है, निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, देखो इसको निकालने के लिए हम एक प्रॉपर्टी का यूज करते हैं। देखो प्रॉपर्टी क्या होती है कि जैसे डेल एम और डेल एन है, ठीक है, तो ये होगा क्या, ये हो जाता है डेल एम प्लस एन, ठीक है, या अगर इतना लिखा है तो इतना इसको हम कर सकते हैं, ठीक है, इसको समझ गए, यानी कि इतना लिखा है तो इतना हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एन लिखा है तो इसको हम दो पार्ट में तोड़ लेते हैं, एक तो एन माइनस वन कर लेते हैं और दूसरा डेल को बाहर कर लेते हैं, E A x plus B पे ऑपरेट कर देते हैं, ठीक, समझ में आया क्या किया हमने, इसको हमने तोड़ लिया। अब देखो इन दोनों की पावर को ऐड करो, एन माइनस वन और यहाँ पे पावर वन ऐड करेंगे तो फिर हमें एन ही मिल जाएगा, ठीक, इतना हो गया। अब देखिए इसको हमने अलग इसलिए किया है क्योंकि इसकी वैल्यू हमें हमने ऊपर निकाली हुई है यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा एडवांस हमने काम किया हुआ है तो हमने निकाल ली है। तो आइए रखते हैं वैल्यू, पहले डेल एन माइनस वन रखते हैं और इसकी वैल्यू को नोट करते हैं। वैल्यू कितनी है, ई ए माइनस वन और E A x plus B, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए एक प्रॉपर्टी और भी हम पढ़ चुके हैं, प्रूफ कर चुके हैं कि मान लेते हैं कोई Forward डिफरेंस से मान लेते हैं कोई भी ऑपरेटर है और कोई कांस्टेंट सी है और एक फंक्शन एफ ऑफ एक्स है, तो जो कांस्टेंट होता है यानी कि जिसमें एक्स नहीं होता है वही कांस्टेंट होता है, वो हमारा बाहर हो जाता है। जैसे कोई गिनती नंबर हुआ वन टू थ्री फोर इस तरीके से, तो सी बाहर हो जाएगा और जो हमारा ऑपरेटर है वो फंक्शन पे ऑपरेट हो जाएगा, ठीक है, ये ये हम पढ़ चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे एक्स तो है नहीं इसमें, ये बाहर हो जाएगा, बाहर होगा कितना आएगा ई ए माइनस वन और del n minus one E A x plus B, ठीक है, ए एन माइनस वन है, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा एन माइनस वन है, इतना हो गया। अब देखिए यहाँ से फिर हम क्या करते हैं, ई ए माइनस वन ये तो है ही है, यहाँ से क्या करते हैं इसको del my N minus two कर लेते हैं और यहाँ से फिर हमने एक पावर निकाल ली है, ठीक, ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ई ए एक्स प्लस बी, ठीक, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं कि देखो यहाँ पे इन दोनों पावर को ऐड करो, यहाँ पे एन माइनस टू और यहाँ पे one, n minus two plus one करोगे तो एन माइनस वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हमें इसकी वैल्यू हमने निकाली हुई इस तरीके से। देखो यहाँ पे एन था, एन को डिफाइन करना था, हम क्या कर रहे हैं एन माइनस वन डिफाइन किए, n minus two, n minus three, n minus four, ऐसे ऐसे करके हम जब करेंगे ना तो एक लास्ट में एन माइनस एन मिल जाएगा, यानी कि ये पावर ही खत्म हो जाएगी तो हमें वैल्यू लास्ट में मिल जाएगी, ठीक, ये चीज़ हम कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखो इतनी की वैल्यू हमने ऊपर निकाली हुई थी, ठीक, तो आइए रखते हैं ई की power a minus one del n minus two, ठीक है, इतने की वैल्यू हमने ऊपर निकाली थी, कितना आया था, यह आया था ई ए माइनस वन और ई की power a x plus B. फिर वही काम करते हैं, देखो ये वाला कांस्टेंट है, ये ऑपरेटर से बाहर हो जाएगा और एक चीज़ पहले से ही है यही वाली, तो क्या हो जाएगा ई ए माइनस वन का स्क्वायर और डेल एन माइनस टू इस पर ऑपरेट होगा E A x plus B पे। देखो फिर हम वही काम करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं ई ए माइनस वन का स्क्वायर, ठीक, यहाँ पे क्या करते हैं एन माइनस थ्री, फिर हमने एक पावर निकाल ली है, ठीक है, del E A x plus B, ठीक, इस तरीके से। अब देखो इसकी वैल्यू फिर हमें पता है, तो इसकी वैल्यू रखते हैं E A minus one square del N minus three, ठीक, थ्री है, और इसकी वैल्यू हमने निकाली हुई थी कितना था, ई ए माइनस वन, ठीक, ई ए माइनस वन और E A x plus B, इसको हम निकाल चुके हैं। अब देखो ये बाहर आएगा, पहले से ही स्क्वायर है इतना, तो ये क्यूब हो जाएगा, A A minus one cube, ठीक, और ये है डेल एन माइनस थ्री, और कितना बचा अंदर, ये ये वाला रुक जाएगा E A x plus B, ठीक, इतना रुक जाएगा वहाँ पे। यहाँ पे हम ई की पावर बी को भी बाहर कर सकते हैं, लेकिन रहने देते हैं, ठीक है, ये ठीक है। अब देखो यहाँ पे इस तरीके से अगर हम निकालते जाए, एन माइनस थ्री करें, एन माइनस फोर करें, एन देखो यहाँ पे जितना हम माइनस करते हैं एन में से उतनी की पावर यहाँ पे आती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम माइनस करते अगर चले जाए फोर फाइव सिक्स सेवन, तो लास्ट में हमें एक टर्म मिलेगा। देखो जैसे एन माइनस थ्री करते हैं तो यहाँ पे पावर थ्री आ जाती है, तो इसलिए हम लिख सकते हैं कि डेल एन और ये ई ए एक्स प्लस बी जो हमारा प्लस बी, ये जो है देखो जितना माइनस करते हैं उतनी पावर यहाँ पे आती है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ई ए माइनस वन, अगर एन बार माइनस करेंगे तो एन पावर आएगी और डेल एन माइनस एन होगा, और जो हमारा फंक्शन है वो यहीं पे रहेगा ई एक्स प्लस बी, ठीक है, इतना हो गया। अब देखो एन माइनस एन यानी कि पावर जीरो, और जब किसी की पावर जीरो होती है तो वैल्यू वन हो जाता है, ठीक है, यानी कि हो जाएगा ई ए माइनस वन की पावर एन, और ये कितना हो जाएगा जीरो, जीरो की वैल्यू वन, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही आएगा ई ए एक्स प्लस बी, ठीक है, ए एक्स प्लस बी है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से देखो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ई की पावर बी, यानी कि यहाँ से ई की पावर बी निकाल पहले लिख दें, और उसके बाद ई ए माइनस वन की पावर एन लिख सकते हैं, और उसके बाद ई ए एक्स भी लिख सकते हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो गाइस आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.